दोस्तों, मेंटेनेंस के एक केस में कर्नाटक हाई कोर्ट ने एक लैंडमार्क Judgement दिया, जहां पर उन्होंने पति की प्रॉपर्टी को कुर्की करने के आदेश दिए। इस केस का टाइटल था श्रीमती उमा वर्सेस बनाशंकर और इस केस की सुनवाई जस्टिस अनु सिवरामन और जस्टिस अनंत रमनाथ हेगड़े की बेंच कर रहे थे। दोस्तों, देश का कानून कहता है कि एक पति का ये फर्ज है कि वो अपनी पत्नी और बच्चों को मेंटेन करेगा, फिर चाहे उसके लिए इसे चोरी ही क्यों ना करनी पड़े। ये बात तो हाई कोर्ट ने भी कई बार अपने Judgement के द्वारा प्रूफ किया है। अपने इस ऐतिहासिक फैसले में कर्नाटक हाई कोर्ट ने भी यही प्रूफ किया और ये Judgement मेंटेनेंस के मामलों में एक मिसाल साबित होगा। इस मामले में श्रीमती उमा और उनके बेटे ने फैमिली कोर्ट के एक फैसले के खिलाफ अपील दायर की थी। ये एक मेंटेनेंस का केस था जहां पर दोनों को फैमिली कोर्ट ने कम मेंटेनेंस ग्रांट की थी। श्रीमती उमा को दो हजार रुपये और बेटे को एक हजार रुपये मेंटेनेंस ग्रांट किया गया था। श्रीमती जी का ये कहना था कि आज महंगाई को देखते हुए दोनों का गुजारा कर पाना इतने कम मेंटेनेंस में बहुत ही इम्पॉसिबल था, जबकि उनका बेटा हैंडीकैप भी है। लेकिन पति का कहना था कि उनका बेटा पहले तो हैंडीकैप था, पर अब वो पूरी तरह से ठीक हो चुका है, उसे मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इस केस में हाई कोर्ट ने फैमिली कोर्ट के फैसले में अमेंडमेंट कर दिया और हर महीने दोनों को पाँच पाँच हज़ार रुपये मेंटेनेंस देने का आदेश दिया। और इस आदेश में हाई कोर्ट ने श्रीमती उमा और उनके बेटे की अपील एक्सेप्ट भी की, पति की प्रॉपर्टी की कुर्की के ऑर्डर भी दिए, जिससे दोनों को फाइनेंशियल हेल्प की जा सके, और फैमिली कोर्ट के 2018 के ऑर्डर में अमेंडमेंट भी कर दिया और दोनों की मेंटेनेंस को पाँच पाँच हज़ार रुपये बढ़ा दिया। और इसके अलावा कोर्ट ने कहा कि अगर बाद में भी पति की कोई प्रॉपर्टी उजागर होती है, सामने आती है, तो उस प्रॉपर्टी पर भी मेंटेनेंस के लिए चार्ज लगाया जाएगा, जैसे कि पुरानी प्रॉपर्टी पर लगाया गया है। और इसके अलावा कोर्ट ने रजिस्ट्रार और एमसीडी को रिलेटेड प्रॉपर्टी के रिलेशन में एनकम्ब्रेंस सर्टिफिकेट जारी करने के निर्देश भी दिए हैं। तो इस Judgement की जो डिटेल है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा। होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।